इस वीडियो में हम करने वाले Realme 3 Pro को Long Term Review मतलब 11 महीने हो चुके हैं और अभी मैं वापर से इसका Reviews ले कर रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग मैंसे पूछ रहे हैं कि Realme 3 Pro लेना चाहिए कि नहीं प्राइस का प्राइस है पर लोग ऐसा लग रहा है कि अभी भी बोर्तित हैं बहुत लोग कहरें कि सेकेंड में मेरे को 67000 में मिल रहा है इसमें आपको polycarbonate back मिल जाता है और एक साल बार में बताऊंगा कि यार इतना ज्यादा बुरा हालत भी नहीं हुआ है पॉलिकार्बनेट है और भाई जो है mostly prefer करता है कि बिना case का यूज करें तो overall build quality wise आपको problem नहीं आएगा सामने के तरफ आपको 6.3 इसका FHD plus display देखने को मिल जाता है viewing angles excellent sunlight legibility और भी excellent है और मज़े की बात यह है कि इसमें जो सामने है आपको corning gorilla glass 5 का protection देखने को मिल जाता है आजकल बहुत सारे बीस-बीस-बीस-बीस-बीस-बीजार के फोन में पर coinning gorilla glass 3 का protection मिल रहा है तो यह इसका एक advantage है पर problem आता है इसके touch issues में हर जगे आपको touch issues देखने को मिलेगा अगर आप camera को app जो है open करते हो और video बनाते हो उसके बाद उसे बंद करने के लिए आपको model को और recently मैंने यह भी notice कि PUBG में भाई यह भी बता रहा था कि पहले 6 महीने तो PUBG काफी बढ़िया चलता था पर अभी PUBG में काफी settings के अंदर वो पहुच भी नहीं पाता है क्योंकि touch issues इतना है कि वो button काम भी नहीं करते है तो overall display wise अगर आपको media conception के लिए बढ़िया smartphone चाहिए त बढ़िया रहेगा जब आप खरीदोगे इसे नया नया बिल्कुल बढ़िया काम करेगा पर क्या 11 महीने बाद उसका touch बढ़िया काम करेगा इसका मैं guarantee नहीं दे सकता क्योंकि इसका touch जो है खतम हो गया है performance कैसा है realme 3 pro का एक साल के बाद बाहीं बताता है कि decent है और इसके smartphone क अगर आप देखो होगे ना तो इसमें दुनिया के लगता है कि आधे साधा है एपस जो है इसने इंस्टॉल कर रहा है फिर भी कहते कि multi-tasking करते वागते है कुछ भी चीज़े करता हो डी-to-day usage में जाधा लैग देखने को नहीं मलता जाधा बता रहे है मतलब ऐसे नहीं कर जलता है ग्राफिक्स बढ़िया है जारस को काफी बढ़िया है मतलब ऐसा है कि आप इसे स्मूथ पर अल्टरा तक खेल सकते हो तो कोई प्रॉब्लम ने फ्रेम डिट्स पी डिसेंट बिलता है पर उसमें जो हीटिंग होता है ना यह नेक्स लेवल है मतलब आप इसमें ऑम अपडेट्स आयते दरादर अपडेट्स आयते उसके बाद ही इसका जो हीटिंग इस्यों वह काफी जादा सेवियर होने लगा है बैटरी लाइफ के बारे में मैं तो जादा नहीं कह सकता पर भाई ऐसा बता रहे कि एक दिन का यूसेज मिली जाता है मतलब ऐसा कि पहले उ आपको एक गंटेक अदर फुल चार्ज कर सकते हो और चार्जिंग करते है वक्त ना स्मार्टपोन हलका सा हीट होते और जो ब्रेक है जो चार्जिंग ब्रेक है वो काफी जादा हीट होता है विच आइट थिंक इस प्रप्रॉब्लम पर बैटरी लाइफ ये स्ट्रिक्ली और heating issues काफी जादा बढ़ गया, performance में आपको lag देखने को मिल जाता है, touch issues जो है काफी जादा severe हो गया, इतना तक कि आपका जो camera है पे उसमें भी touch issues देखने को मिल जाएगा, तो overall updates तो दे रहे हैं, security patches level भी आता रहते हैं, पर मेरे को लगता है कि कही ने कही जो updates है उन्होंने mess सब करते हैं, इसके performance के साथ और touch issues के साथ, तो overall बस हाँ आपको latest software मिल जाती है, पर performance बहुत ही जादा degrade कर देती है, वो सारी updates, conclusion से पहले, इसके selfie और rear camera के बारे में बात कर लेते हैं, मैं कहूंगा कि जो rear camera है, वो decent है, काफी जादा sharpness देखने को मिल जाता है, अगर आप zoom क जब कि सरफ 16 का है, उसके बात इसका dynamic range है वो अभी भी बढ़िया है, मैं इससे compare कर रहा हूँ 11 महीने के बाद, 11 महीने के बीच में काफी साथ updates भी आएंगा, उसके बाद क्या performance बिगड़ा है, इसके बारे में बात कर रहा हूँ, तो rear camera is decent, पर selfie camera में notice कर रहा हूँ कि sharpness उत जादा over sharpened या overexposed कर देता है, पहले इससे नहीं करता था, पहले इसका selfie samples आते देना इतना ज्यादा crisp होता था, मेरे को याद है जब मैंने पहली बार इसे unbox किया था channel पे, तो उससे में भी मैंने selfies का बहुत जादा तारिफ कर रहा था, तो अभी जो है काईना कई updates के साथ खतम हो गया, अभी आते हैं conclusion पे क्या आपको smartphone को खरीदना चाहिए, मैं कहूंगा बिल्कुल भी नहीं, अगर नया smartphone लेना चाहते हो, तो 13,000 कुछ का पढ़ेगा आपको, इसका base बेने, मैं 6GB की बात नहीं करता है, 4GB बेने, तो 13,000 कुछ का पढ़ेगा, अगर मानलो offer में क क्योंकि आपको Narzo 10 भी आ रहा है, Redmi का Note 9 भी बता जा रहा है कि एक base variant टाइप आ रहा है, वो भी आप खरीद सकते हैं, 10,000 ये 11,000 के आजपास होगा, और अगर आप 13,000 करच करना चाहते हैं, तो Redmi Note 9 Pro मिल जाएगा, Realme 6 मिल जाएगा, मतलब आप किंक कह सकते हैं, गेमिंग का उस price rate में, तो overall मैं बिल्कुल भी suggest नहीं करूँगा कि ये वाला smartphone आप खरीद लो, और वैसे भी यार मैं सोचाँ कि smartphone को बस fake दों, जलाई दों, और भाई के लिए एक नया smartphone दे देता हूँ, वैसे भी बहुत पुरान हो गया, इसे जलाएंगे नया phone देला रहा हूँ, ठीक तो मैं कौन सर फौन दिला रहा है? फौन कुन दिला रहा है तो मैं एसी वीडियो के लिए कर रहा हूँ यार बहुत लेगे तू सीरियसली को देता है यार किसी तरह निकल के आगया, वीडियो एंड करना भूल गया, भाई को मत पताना कहां पे हूँ, अगले वीडियो मिलते हैं, थैक्यू सो मच फॉर वाचिंग, और हम रोज लाइव आते हैं, यार 6.30, 6.45 के आसपास आते हैं, पूछ लेना है आर आके की हालत कैसे, अगल वीडियो मिलते हैं, थैक्यो सो मुच वाचिंग, बाई